हेलो दोस्तों मैं संदीब आप सभी का जारकन फायटर्स भाई SK7 यूटूब चनल पर फिर से स्वागत करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और मल लगा की पढ़ाई कर रहे होंगे या मैं उमीद करता हूँ तो दोस्तों लेक्चर का सुरुवात करते हैं दो क्लाइंस के साथ अगर आपका बच्चपन गरीबे में बीता इसमें आपका कोई गलती नहीं है मगर आपके माबाप का बुड़ा बाप अगर गरीबे में बीता तो इसके जिम्यदार सिर्फ आप हैं तो दोस्तों आपको decide करना है आपको life में क्या करना है मैं आप सभी के लिए इतने मेहनत से time निकाल कर lecture मना रहा हूँ अब ये आप पर depend करता है आप इस lecture से लाब लेते हैं या नहीं आप इस lecture को पूरा देख भी सकते हैं और skip भी कर सकते हैं तो benefit उनहीं को देगा जो ये lecture पूरा देखेंगे और समझाएंगे description में एक telegram group का link दिया गया है आप इस group में add हो सकते हैं आज के इस lecture में हम लोग कुरमाली practice set का part 27 करने वाले हैं आप comment करके बताएगा आपके total कितने question correct हुए पूरे इमानदारी के साथ आज का practice set कुरमाली पीठा पर based है इससे related एक question आपके exam में जरूर आ सकते हैं तो चलिए lecture सुरू करते हैं पहला question कौन पीठा टाके तेले चांकी के बनात यानि की कौन से पीठा को तेल में चांक के बनाया जाता है option A खापरा पीठा, option B चारपा पीठा, option C पाथ पोड़ा पीठा या option D गुड़ पीठा तो इसका correct answer हो जाएगा option D गुड़ पीठा गुड़ पीठा को जो है तेल में चांक के बनाया जाता है कौन पीठा टाके सारवा माहने धापी के बनात option A गुड़ पीठा, option B चिलका पीठा, option C खापरा पीठा या option D चारपा पीठा तो इसका correct answer हो जाएगा option C खापरा पीठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पीठा टाके चुलहाग आएगे पड़ात option A चिलका पीठा, option B पात पोड़ा पीठा, option C खापरा पीठा या option D गुड़ पीठा तो इसका correct answer हो जाएगा option B पात पोड़ा पीठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पीठा टाके पाते पोड़ात, option A चिलका पीठा, option B खापरा पीठा, option C पात पोड़ा पीठा या option D चारपा पीठा तो इसका correct answer हो जाएगा option C पात पोड़ा पीठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पीठा टाके ताए बनात, यानि कि कौन से पीठा को ताए में बनाया जाता है option A चिलका पीठा, option B खापरा पीठा, option C गुड़ पीठा, या option D सभेगिला तो इसका correct answer हो जाएगा option A चिलका पीठा, चिलका पीठा को जो है ताए में बनाया जाता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पीठा सीम में साथ, यानि कि कौन से पीठा में सीम मिलाया जाता है option A खापरा पीठा, option B चारपा पीठा, option C चिलका पीठा, या option D गुड़ पीठा तो इसका correct answer हो जाएगा option B चारपा पीठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पीठा तिलेक दोरकार निहाइक, यानि कि कौन सा पीठा में तील का जरुरत नहीं होता है option A चारपा पीठा, option B गुड़ पीठा, option C खापरा पीठा, या option D चिलका पीठा तो इसका correct answer हो जाएगा option C, खापरा पीठा, यानि कि खापरा पीठा में तील का जरुरत नहीं होता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पीठा टाके मसाला देखे बनात, यानि कि कौन से पीठा में मसाला देखे बनाया जाता है option A, गुड़ पीठा, option B, खापरा पीठा, option C, चारपा पीठा, या option D, सभेगे ला तो इसका correct answer हो जाएगा option C, चारपा पीठा, यानि कि चारपा पीठा में मसाला देखे मनाया जाता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं उससे पहले एक important notice अगर आप G.S.C. C.C.L. का preparation कर रहे हो तो आपके लिए कुर्माली test series का paid course लाएगा है इसमें आपको 1700 question रूपीज 99 में दिया जा रहा है description में एक whatsapp number दिया गया है आप इसमें contact कर सकते हैं test series आपके exam के लिए बहुत ज़्यादे important है आपको test series जरूर purchase करना चाहिए तो अभी अगला question देख लेते हैं कौन पिठा तके तेले चाहकी के बनात यानि कि कौन से पिठा को तेल में चाहक के बनाया जाता है option A चारपा पिठा, option B खापरा पिठा, option C पातपोड़ा पिठा या option D कौन नहीं तो इसका correct answer हो जाएगा option D कौन नहीं गुड़ पिठा को जो है तेल में चाहक के बनाया जाता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं गुड़ टाके गुड़े पाक देखे कीना पिठा बनात option A छिलका पिठा, option B खापरा पिठा, option C चारपा पिठा या option D गुड़ पिठा तो इसका correct answer हो जाएगा option D गुड़ पिठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पिठा टाके छाचराव छाकत, option A खापरा पिठा, option B गुड़ पिठा, option C छिलका पिठा या option D चारपा पिठा, तो इसका correct answer हो जाएगा option B गुड़ पिठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं ताए, टूइक पारा तेल देखे किना पिठा मनात, option A चिलका पिठा, option B खापरा पिठा, option C गुड़ पिठा, या option D सभी गिला तो इसका correct answer हो जाएगा option A चिलका पिठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं इगला मुद्धे, कौन पिठा, टाके, तावा, तेल देखे, चांकत, option A गुड़ पिठा, option B खापरा पिठा, option C पात पोड़ा पिठा, या option D खोनो नहीं तो इसका correct answer हो जाएगा option A गुड़ पिठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं चारपा पिठा किना टाव बनात यानि कि चारपा पिठा किस में बनाये जाता है option A, तवा, option B, तासला, option C, ताई, या option D, हाली तो इसका correct answer हो जाएगा option C, ताई चारपा पिठा को जो है ताई में बनाये जाता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं तूसु पर भे किना कर पिठा गुड़ी महने गुड़ पिठा मनात option A, कहम गुड़ी, option B, चावर गुड़ी option C, नौज हाईर गुड़ी, या option D, माडोवा गुड़ी तो इसका correct answer हो जाएगा option B, चावर गुड़ी यानि कि चावर का गुड़ी, तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन परभटा गुड़ पिठा करते है नामी है option A, टूसु परभ, option B, बान्दा परभ, option C, करम परभ, या option D, जीतवा परभ तो इसका correct answer हो जाएगा option A, टूसु परभ तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पिठा तेल आर मसाला कर दरकार नहीं है यानि कि कौन से पिठा में तेल और मसाला का जरुरत नहीं होता है option A, पातपोड़ा पिठा option B, चारपा पिठा option C, गूर पिठा option D, सभे गिला तो इसका correct answer हो जाएगा option A, पातपोड़ा पिठा पातपोड़ा पिठा में जो है तेल और मसाला का जरुरत नहीं होता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं बीना बनाएक बईर कौन पिठा तावा ताई जांजरा खूसनी कोनों कर दोरकार नहीं है option A, गूर पिठा option B, खापरा पिठा option C, छिलका पिठा या option D, पातपोड़ा पिठा तो इसका correct answer हो जाएगा option D, पातपोड़ा पिठा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कौन पिठा ताके चाकल, पोरे, हाडी, ये, किमबा, डेक्ची महाने, राकत यानि कि कौन से पिठा को जो है चाक लेने के बाद हाडी या फिर डेक्ची में रखा जाता है option A, खापरा पिठा option B, दिलका पिठा option C, चारपा पिठा option D, गूर पिठा तो इसका correct answer हो जाएगा option D, गूर पिठा यानि कि गूर पिठा को जो है चाक के हाडी या डेक्ची में रखा जाता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं इगिला मुद्धे कौन पिठा ताके तावा तेल दे के चाकन option A, पात पोड़ा पिठा option B, खापरा पिठा option C, गूर पिठा या option D, सभे गिला तो इसका correct answer हो जाएगा option C, गूर पिठा तो दोस्तों ये था कुर्माली प्रेक्टिस सेट का part 27 आप comment करके बताएगा आपके total कितने question correct हुए पूरे इमानदारी के साथ ये एक easy topic है और इसे related question आपके exam में आ सकते हैं इसे आप अच्छे से revise करना और इसके notes बना लेना तो दोस्तों, आज का lecture मैं यहीं पे end करता हूँ जैसा कि मैं हमेसे कहता हूँ, कर दिखाओ कुछ ऐसा कि पूरी दुनिया करना चाहे आपके जैसा तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें, आप से जल्द मुलाकात होगी, lecture देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद